अस्सलाम वालेकुम, हेलो दोस्तों, मैं zulekha arafat zulekhas kitchen.com से। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लाल सब्सक्राइब का बटन दबाएं और बराबर में जो बेल आइकन है उसे भी ऑल नोटिफिकेशंस पर क्लिक करें। ऐसा करने से आपको मेरी रेसिपी सबसे पहले देखने मिलेगी, वो भी फ्री में। तो रेसिपी अच्छी लगे लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए देखते हैं आज की रेसिपी। तो चलिए आज हम बनाते हैं एक बेहतरीन सी रेसिपी जिसका नाम है Mumbai street style chicken tikka shawarma. वैसे ये ऑथेंटिक बिल्कुल भी नहीं है, मैं पहले ही बता देती हूँ, ऑथेंटिक नहीं है। वैसे ऑथेंटिक इस तरीके से बनती नहीं है, ये मुंबई स्टाइल है और काफ़ी हद तक ट्वीक की गई है। लेकिन अगर आपको ओरिजिनल शोरमे की रेसिपी चाहिए मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, ज़्यादा कमेंट्स होंगे तो मैं ज़रूर आप लोगों के लिए अपलोड करूंगी। और हाँ, वैसे मैंने कुछ रमज़ान की रेसिपीज़ मेरे चैनल पर अपलोड की, आप लोगों के लिए लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। सबसे पहले चिकन मैरिनेट कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने ये आधा किलो की चिकन ली है, चर्बी निकाल ली है, 2-3 पानी से धो के मीडियम पीसेस कर लिए हैं और नितार कर एक बाउल में डाल दीजिए। अब डाल दीजिए नमक स्वाद अनुसार, 3 टेबलस्पून गाढ़ी दही, वैसे ही मैंने नितारने साइड पर रखी थी वही डाल रही हूँ। 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, ये घर में बना हुआ है, इसकी रेसिपी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। अब आप चाहें तो 1 छोटा चाय का चम्मच या मेरी तरह 1.25 या 1.5 छोटा चाय का चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर डाल दीजिए। वैसे ये कश्मीरी है, आपका ज़्यादा स्पाइसी हो तो आप कम डालिएगा। अब डाल दीजिए 3/4 छोटा चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर और 3/4 छोटा चाय का चम्मच भुना हुआ और साबुत पिसा हुआ जीरा पाउडर। अब यहाँ मैं 1 छोटा चाय का चम्मच भरकर डाल रही हूँ टिक्का मसाला, ये घर में बना हुआ है, इसकी रेसिपी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। 1 से 2 टेबलस्पून नींबू का रस डाल दीजिए। वैसे मैंने 1.5 से 2 डाला है, आप कम या ज़्यादा अपने स्वाद अनुसार डालिएगा। और सारी चीज़ें डालकर मिक्स कर लीजिए। अच्छा, मैं यहाँ डालना भूल गई, 1 से 2 टेबलस्पून जितना ऑलिव ऑयल डाल दीजिए या नॉर्मल वेजिटेबल ऑयल भी डालेंगे तो चलेगा। सारी चीज़ों को डालकर मिक्स कर कर मैरिनेट करने साइड पर रख दीजिए 1 से 2 घंटा, या फिर फ्रिज में भी रख सकते हैं, या फिर ओवरनाइट रखेंगे तो और ज़्यादा बेहतर है, टिक्का और ज़्यादा मस्त टेस्टी बनेंगे। तो चलिए वाइट सॉस बना लेते हैं। वैसे वाइट सॉस जो है वो तहीनी सॉस बोलते हैं उसे, जो तिल से बनता है, बट यहाँ हम वो इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं कर रहे हैं। हम यहाँ डिफरेंट टाइप का वाइट सॉस बना रहे हैं एक, जिसमें ये देखिए मैंने छानने रखा था, दही का पानी कितना छूटा है आप देख सकते हैं। 15-20 मिनट पहले छानने रखा था दही को, तो ये तकरीबन 3/4 कप दही है, एकदम गाढ़ी दही है ये, पानी सारा निकल चुका है इसका। और आप चाहें तो 1 कप के दरमियान ले सकते हैं, वैसे मैं 3/4 कप डाल रही हूँ गाढ़ी दही। एक बाउल के अंदर डाल दीजिए।
4-5 कली लहसुन की कूट के डाल दीजिए, नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार, इसमें चुटकी भर मैं डाल रही हूँ। और यहाँ आधा कप मायोनीज डाल दीजिए। वैसे आप चाहें तो घर में बनी हुई भी डाल सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। और अब इसमें डाल दीजिए 2 छोटे चाय के चम्मच ऑलिव ऑयल और आधा या 1 छोटे चाय का चम्मच नींबू का रस। वैसे मेरा नींबू का रस खत्म हो चुका है तो मैं विनेगर डाल रही हूँ, आधे से पौना छोटा चाय का चम्मच, और मिक्स कर लीजिए। अच्छा, ये नींबू का रस हल्का खटास के लिए होता है, लेकिन वो तब चलता है जब आप घर की मायोनीज होती है तब। अगर आपकी बाजार की मायोनीज है पहले मिक्स कर लीजिए, चख लीजिए, अगर लगे तो आधा छोटा चाय का चम्मच डाल दीजिएगा। चलिए सारी चीज़ों को मिक्स करके ढककर साइड पर रख दीजिए। चलिए 2 घंटे हो चुके हैं चिकन मैरिनेट होके। एक कढ़ाई या फ्राई पैन के अंदर 2 टेबलस्पून जितना मक्खन बटर मस्का डालिए और वो जब पिघल जाए तो चिकन है ये सारी डाल दीजिए, मैरिनेशन के साथ डालिएगा और उसे मिक्स कीजिए। फास्ट आंच पर इसे फ्राई करें, आप चाहे तो मीडियम भी कर सकते हैं और बीच बीच में इंटरवल्स पे बार बार चलाते रहें। आप चाहें तो हल्का सा फूड कलर डाल सकते हैं, मैं डाल रही हूँ यहाँ पर, और वो डालकर मिक्स कर लीजिए। चूल्हा मीडियम रखें या फास्ट रखें और बार बार चलाते रहें। और ये जो पानी है ना, ये जो चिकन का, ये तकरीबन सारा सुखा लीजिए। तो क्या होगा ना, जब आप सारा पानी सुखा रहे होंगे ना, उसी के दरमियान में तो चिकन गल जाएगी। ये देखिए कितना पानी छूट गया ना, चिकन का पानी भी छूटा और जो दही होती है उसका भी तो पानी छूटता है ना। तो मीडियम आंच पर मैंने चूल्हा रखा है अभी, और ये देख सकते हैं आप कुछ देर के बाद ये देखिए इस तरीके से काफ़ी हद तक ये ड्राई हो चुकी है, आप देख सकते हैं। और साइड बाय साइड ना इसी दरमियान जब इतने हद तक ड्राई हो जाए ना तो कोयला जलाने रख दीजिए, लाल करने रख दीजिए साइड के चूल्हे पर इस तरीके से। और ये देखिए काफ़ी हद तक ड्राई हो गई है, एकदम सुखा लीजिए चिकन को। अब ये देख सकते हैं कितनी ड्राई हो चुकी, तो मैंने चूल्हा स्लो कर दिया और 1 मिनट तक स्लो पर रहने देती हूँ। बाय the time आप चिकन चेक कर लीजिए, मेरी तो चिकन हो चुकी है, ये देखिए। अगर आपकी नहीं हुई है तो थोड़ी देर रहने दीजिएगा जब तक पूरी तरीके से ना हो जाए, वैसे तो हो ही जाएगी। चूल्हा मैं कर देती हूँ बंद और यहाँ एक स्टील की वाटी रख देती हूँ चिकन के बीच में। कोयला जो लाल करने रखा था वो डाल दीजिए स्टील की वाटी के ऊपर। अब ये कोयले के ऊपर तेल या घी या मक्खन डाल दीजिए, क्विकली ढक्कन ढक दीजिए और कुछ वजन डाल सके तो वजन डालकर 5-7 मिनट के लिए साइड पर रख दीजिए। चलिए 7-8 मिनट हो चुकी है, कोयला फेंक दीजिए वाटी निकाल कर। और ये जो चिकन बढ़िया सी खुशबू तो आ रही है। और अब इसे है ना, ये जो सीख है ना, ये लकड़ी को सीख बोलते हैं, स्टील की जो सीली है ना उसको सीख कहते हैं। इसमें डाल दीजिए एक एक करके सारी चिकन को। मैंने बहुत छोटे छोटे पीस आप देख रहे हैं किए और हाथ से भी मैं थोड़े थोड़े तोड़कर डाल रही हूँ सो that मुझे आगे जाके छोटे छोटे पीस करने की ज़रूरत ना पड़े। आप चाहें तो ये स्टेप आगे, ये जो ग्रिल करने वाला, आप चाहें तो करना चाहें तो ज़रूर कीजिए और चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं। तो आप जब फ्राई पैन में या कढ़ाई में पका रहे हैं ना, तो चिकन को पूरी तरीके से मीडियम आंच पर सुखा लेंगे ना और उलट पलट करते जाएं उसे, और जब तक उसके ऊपर डार्क स्पॉट्स ना आए उसे चूल्हे पर रहने दीजिए। हल्के हल्के डार्क स्पॉट्स आ जाएं तो उसके बाद चूल्हे को बंद कर दीजिए। जब आप डार्क स्पॉट्स लेके आएंगे तो ये ग्रिल करने की ज़रूरत नहीं होगी और फिर कोयले का टांडा दे दीजिएगा। बट मैं यहाँ ग्रिल कर रही हूँ। ये जो मसाला बचा हुआ है मैं थोड़ा थोड़ा चिकन के ऊपर डाल रही हूँ इस तरीके से। आप भी चाहें तो डाल दें और इसे साइड पर रख दीजिए। मसाला चिकन के ऊपर इस समय नहीं लगाना चाहते हैं तो आप आगे जब शोरमा बनाते हैं तब डाल दीजिएगा चिकन के ऊपर। चलिए अब फ्रेंच फ्राइज बना लेते हैं। खूब सारा तेल एक कढ़ाई में गरम कीजिए। जब अच्छा गरम हो जाए तो मीडियम आंच कर दीजिए। मैंने फ्रेंच फ्राइज की शेप में ये जो आलूओं को काट लिया है, दो आलू को, उसमें थोड़ा सा नमक डालिए, 1 टेबलस्पून जितना कॉर्नफ्लावर डालकर मिक्स कर कर गरम तेल में डाल दीजिए। उलट पलट करते जाएं बार बार और मीडियम आंच पर पकाएं। तब तक पकाएं जब तक क्रिस्पी नहीं हो जाते और हल्के कलर चेंज होने लगे तो इन्हें निकाल कर नितार कर टिश्यू पेपर के ऊपर साइड पर रख दीजिए। और ये बन गए मेरे, आप देख सकते हैं फ्रेंच फ्राइज। अब मैं इसका चूल्हा बंद कर देती हूँ। अब चिकन टिक्का शोरमा को हम असेंबल करते हैं। सबसे पहले ग्रिलिंग प्लेट रखिए गैस के ऊपर, चूल्हा चालू कर दीजिए और ये जो हमने सीख में डाल के रखे हैं चिकन टिक्का, इन्हें आप ग्रिल कर लें। बार बार उलट पलट करते जाएं और चारों ओर से जो ग्रिलिंग स्पॉट्स आ जाएं तो इन्हें साइड पर रख दीजिए। इस तरीके से आगे और पीछे भी ग्रिल कीजिएगा, नहीं तो ऐसा होता है कि ऊपर और नीचे वाले ग्रिल बराबर से होते नहीं हैं। और बार बार इसे रोटेट करते रहिए ये जो सीख है उसे, तो चारों ओर जब ग्रिल हो जाए तो साइड पर रख दीजिए इस तरीके से। चलिए ये अभी सेम गैस के ऊपर ये जो हमने पीटा ब्रेड लिया है, आप घर का भी ले सकते हैं, बाजार का भी ले सकते हैं, वो सारे गरम कर लीजिए इस तरीके से। चिमटे की मदद से उलट पलट करते जाएं, अच्छे गरम हो जाए तो साइड पर रखते जाएं। अब मैं आपको यहाँ सारा बता देती हूँ। ये है अभी पीटा ब्रेड जो मैंने गरम किया है और इसके बराबर में है चिकन जो अभी मैंने ग्रिल किया है और बढ़िया सी टेस्ट है, हाँ मैंने अभी चखा है। और ये पीछे जो है सफ़ेद में वाइट सॉस है, वो बराबर में जो है लाल चटनी है। इसकी रेसिपी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर, बढ़िया सी बनती है ये, ज़्यादा स्पाइसी भी नहीं है। ये मैंने गोभी पत्ता काट के रखा है बारीक और वो फ्रेंच फ्राइज है। चलिए अब असेंबल करते हैं क्विकली। चलिए अब एक बटर पेपर के ऊपर ये जो हमने गरम किया है पीटा ब्रेड ये रखिए। इसके ऊपर ये जो हमने वाइट सॉस बनाकर रखा है साइड पर मायो वाला, ये स्प्रेड आउट कर दीजिए इस तरीके से। और लाल चटनी मैं लगा रही हूँ, इसकी रेसिपी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर, बड़ी मज़ेदार बनती है। अगर आपने मेरा व्लॉग देखा है तो उसमें मैंने इसके बारे में जिक्र किया है, नहीं देखा है व्लॉग्स मेरे दोनों तो आपके लिए लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है और ये चटनी का लिंक भी डिस्क्रिप्शन के अंदर है। हाँ, बहुत ही मज़ेदार बनती है। अब चिकन डाल दीजिए और थोड़े से पत्ता गोभी डालकर, थोड़े से फ्रेंच फ्राइज डालकर इस तरीके से टाइटली रोल कर लीजिए और पेपर को भी रैप कर लीजिए इस तरीके से। और ये रेडी हो गया हमारा एक चिकन शोरमा, है ना मज़ेदार बढ़िया सा। इसी तरीके से सारे बना लीजिए और गर्मा गर्म सर्व करें। वैसे मैंने चिकन के पीसेस है ना बहुत बड़े नहीं रखे हैं तो मैं डायरेक्टली डाल रही हूँ। अगर आपके बहुत ज़्यादा बड़े हों तो आप पहले जब आप ग्रिल कर लेते हो ना तो उसके पीसेस कर लीजिएगा छुरी से और फिर इसमें डालिएगा। हाँ, तो चलिए ये बन गई हमारी गर्मा गर्म Mumbai street style chicken tikka shawarma, है ना मज़ेदार।
तो ये थी आज की रेसिपी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे और अगर आप बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। फिर से हाजिर होंगी एक नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। Until then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।